मेरा नाम है diptanu, आप सभी देख रहे हो मेरी चैनल diptanu shil को। तो आज के इस वीडियो पे हम डिस्कस करेंगे आप ही लोगों के द्वारा पूछा गया जो सवाल है इस मंथ का पेमेंट को लेके, उसी के ऊपर। आप लोगों में से बहुत सारे जनों ने मेरे ही चैनल पे ये क्वेश्चन रेस किया है, इवन इंस्टाग्राम पे भी डीएम किया है कि सर हमारे जो Estimated earnings शो होता है इनसाइट के अंदर जो अर्निंग रहता है, जहां पे जाने के बाद हमको Estimated earnings दिखने के लिए मिलता है, वो मार्च महीने का जो शो हो रहा है और हमको Payout पे जो मनी मिला है, जो Payout हमको मिला है वो मैच नहीं हो रहा है, वहां पे अमाउंट डिफर है। Estimated earnings पे बहुत ज्यादा दिखाता है और Payout पे बहुत ही कट करके मिल रहा है। ऐसा क्यों? क्या फेसबुक हमारे साथ कोई चीटिंग कर रहा है? क्यों हमारा जो अर्निंग Estimated पे शो होता है एग्जैक्टली वही अर्निंग हमको Payout पे नहीं मिलता है? ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों हमको कम पैसा दिया जा रहा है? तो इसके ऊपर बहुत सारे लोगों का बहुत सारा डाउट मुझे क्वेश्चन के माध्यम से मिला है। तो मैंने सोचा आज इसी टॉपिक के ऊपर आप लोगों को एक वीडियो बना के दूं ताकि सारे डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाए। तो बिना किए आपको बोर्ड, चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आप लोगों को आज डिटेलिंग में समझाता हूं Estimated earnings और Payout में डिफर क्यों होता है, क्यों ज्यादा क्यों कम हो रहा है, तो ये आज बारीकी से समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैंने आज एक पेज को चूज किया है। ये पेज ऑलरेडी in-stream एड से मोनेटाइज है, इसीलिए अर्निंग शो हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हो अर्निंग मैंने सिलेक्ट किया है और ये जो अर्निंग अभी आप लोगों के सामने है ये मार्च फर्स्ट से लेके मार्च थर्टी वन तक का है, मतलब एक महीने का अर्निंग इस पेज के ऑनर ने जितना किया है ये आप लोगों के सामने है। मगर ये जो अर्निंग है ये है Estimated earnings. हमेशा याद रखना दोस्तों, ये Estimated earnings है, ये एग्जैक्ट अर्निंग नहीं है या फिर फाइनल सेटलमेंट अर्निंग नहीं है। यहां पे लिखा ही है Estimated earnings, इसका मतलब है एस्टिमेट कर रहा है कि आप इस महीने पे कुल मिला के इतना पैसा इनकम किए हो, मगर ये फाइनल अर्निंग नहीं है। सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूं, यहां पे दो फैक्टर है Estimated earnings में। Estimated earnings सबसे पहला फैक्टर है नंबर ऑफ इंप्रेशन, दूसरा जो फैक्टर है वो है CPM. अब आप लोग सोच रहे होंगे CPM क्या है। एडवर्टाइजर हजार इंप्रेशन के लिए आपके वीडियोस पे जो पेमेंट देता है वो CPM कहलाता है। आप मान लो हजार इंप्रेशन का एक एडवर्टाइजर पेड कर रहा है, अ, वन डॉलर, तो आपका वो Estimated earnings में ये भी कैलकुलेट होगा CPM के द्वारा। उसके साथ रहता है नंबर ऑफ इंप्रेशन, कितना इंप्रेशन छोड़ा है आपके वीडियो के द्वारा एड ने। तो ये सब मिला के एस्टिमेट अर्निंग को कैलकुलेट किया जाता है। अब मैं बात करूंगा कि क्यों पे आउट जो है वो डिफर हो रहा है Estimated Earnings से, ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों सबसे पहले ये क्यों समझाने से पहले आज इस पेज का एक एग्जाम्पल दे दूंगा और आप लोग थोड़ा सा दंग रह जाओगे। यहां पे आप लोग अच्छे से ये फिगर को देख लो, यहां पे है 162.06 डॉलर, ठीक है दोस्तों, ये है Estimated Earnings मार्च महीने का। अब मैं मोनेटाइजेशन पे जाऊंगा और उसके बाद मैं जाऊंगा Payout सेटिंग पे और आप लोगों को जो मार्च महीने का इस पेज के द्वारा इनकम हुआ है, एग्जैक्ट जो Payout है मार्च महीने का, वो सिलेक्ट करके दिखाऊंगा। अब आप लोग फिर डिसाइड करना जो मैं बोला वो सच है कि नहीं। तो मैं मार्च महीने का कस्टमली सिलेक्ट कर लिया, अब अपडेट मारूंगा, ठीक है। तो यहां पे आप देख सकते हो ये जो पेमेंट है, यहां पे आप देख लो, ये पेमेंट जो है वो एक्यूमुलेटेड पीरियड एंडेड हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हो आ, मार्च फर्स्ट से मार्च एंड तक का जो इनकम है वो शो हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 163 डॉलर हुआ है, 163.17 डॉलर। और ये जो यहाँ पे आप देख सकते हो पेड दिखा रहा है, ये भी मार्च का ही है इनकम, मगर ये इनकम हो सकता है लास्ट महीने का आउटस्टैंडिंग अमाउंट हो, मतलब ये कैरी फॉरवर्ड होके इस महीने पे एंटर किया है, ये भी हो सकता है। मगर यहाँ पे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है 163.17 डॉलर, जो कि 162.06 डॉलर से ज्यादा है। अब यहाँ पे आप ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि यहाँ पे तो मेरा जो पेड अमाउंट है वो ज्यादा हो गया है जो Estimated Earnings दिखा रहा था। हाँ दोस्तों, तो इसलिए मैं कहता हूं Estimated Earnings जो है वो हमारा फाइनल इनकम नहीं होता है, वो सिर्फ और सिर्फ Estimated Earnings होता है, जो इनसाइट पे आप लोग देख रहे हो, ये फाइनल सेटलमेंट नहीं होता है। अब आप लोगों को मैं समझाता हूं ये Estimated Earnings और एग्जैक्ट अर्निंग में क्यों डिफरेंस आता है। फिलहाल दोस्तों मैं चला आया फेसबुक के ही ऑफिशियल वेबसाइट पे। आप देख सकते हो ये फेसबुक डॉट कॉम का ही वेबसाइट है, क्योंकि बिना प्रूफ के समझाऊंगा तो आप लोग बाद में ये बात बोलोगे कि सर आपने समझा तो दिया मगर प्रूफ क्या है इसका। तो इसलिए मैं चला आया Estimated Earnings को समझने के लिए। यहाँ पे देख सकते हो understand your estimated earning for in-stream ad लिखा हुआ है। अब आप लोगों को मैं पूरा बारीकी से समझा दूंगा Estimated Earnings और एग्जैक्ट जो फाइनल सेटलमेंट होता है उस पर डिफर क्यों होता है, क्या रीजन है, फेसबुक का क्या कहना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो your estimated earning are based on several factor. यहाँ पे ये लोग सीधा-सीधा कह रहा है कि हमारा जो Estimated Earnings शो होता है वो बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, इंक्लूडिंग नंबर ऑफ इंप्रेशन जो अभी आप लोगों को मैंने बोला, और उसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो CPM जो मैंने अभी आप लोगों को समझाया। अब यहाँ पे इन लोगों का और भी कहना है, योर जो your payout will be differ what display in estimated earning Your video content own by someone else और there are other adjustment. तो ये जो लाइन कहा है ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। यहाँ पे सीधा सीधा बोला गया है आपका जो Payout है वो डिफरेंट होगा, वो एग्जैक्टली सेम नहीं होगा जो डिस्प्ले होता है Estimated Earnings में। और वो क्यों होगा डिफरेंट, इसलिए होगा क्योंकि हो सकता है आपका जो कंटेंट है, आपने जो वीडियो पोस्ट किए हैं वो समवन एल्स का हो, किसी दूसरे का हो। अगर ऐसा होगा तो दूसरे के साथ आपका रेवेन्यू शेयर हो जाता है। और इसके साथ ये भी हो सकता है देयर आर अदर एडजस्टमेंट, ये भी होता है। अब कभी-कभी क्या होता है, मान लो किसी एडवर्टाइजर ने आपके वीडियो पे एड रन तो किया है मगर फेसबुक को एडवर्टाइजर ने पैसा ही नहीं दिया, तो वो फेसबुक को अगर पैसा नहीं मिलेगा तो आपको कहां से फेसबुक पैसा देगा। फेसबुक कभी भी ये मत सोचना कि फेसबुक के पॉकेट से पैसा देता है। जब एडवर्टाइजर आके एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म फेसबुक पे एड रन करते हैं, उससे जो प्रॉफिट होता है उसका कुछ हिस्सा फेसबुक रखता है और कुछ हिस्सा क्रिएटर को देता है। अब मान लो एडवर्टाइजर ने एड तो रन कर दिया मगर सटीक टाइम पे पूरा अमाउंट जो है वो पे नहीं किया, तो वो एडवर्टाइजिंग कॉस्ट जो है उसका जो रेवेन्यू है वो फेसबुक आप लोगों के साथ शेयर नहीं करेगा। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है अदर एडजस्टमेंट। और फिर ये अदर एडजस्टमेंट पे कुछ कुछ टाइम ये भी होता है कि हम लोग खुद ही खुद के वीडियो को ओपन करके देख लिया और उस वीडियो पे ऐड आ गया तो वो इनऑथेंटिक होता है, तो वो अमाउंट भी आपको पेड नहीं करेगा। ये सब एडजस्टमेंट होता है। उसी के साथ दोस्तों मान लो कोई इनवैलिड क्लिक होता है आपके वीडियोस पे, उसका पैसा भी एडजस्ट होता है, उसका पैसा भी भले Estimated Earnings में रिफ्लेक्ट हो मगर आपको फाइनल एडजस्टमेंट पे दिया नहीं जाता। तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिसके वजह से Estimated Earnings पे जो शो होता है वो फाइनल सेटलमेंट पे नहीं मिलता है। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो और भी थोड़ा सा बोला है, if you include content you don't have the right to use in your video, the person और business who own the content can claim ownership and may receive a portion of, uh, the video in stream ad earning. यहाँ पे साफ-साफ कहना है अगर आपके वीडियो पे किसी दूसरे ओनर का ओनरशिप है और उन्होंने क्लेम कर दिया तो आपका जो रेवेन्यू है वहां से शेयर हो जाएगा एक पार्ट रेवेन्यू का उस ओनर के साथ। तो ये सब हो सकता है जिसके वजह से आप लोगों को जो रेवेन्यू आप लोग इनकम करते हो Estimated Earnings के द्वारा जो शो होता है वो आपको एग्जैक्ट जो Payout में मिलता है वहां पे रिफ्लेक्ट नहीं होता है, फाइनल सेटलमेंट डिफरेंट होता है। और आज के इस वीडियो पे मैंने दो हिस्सा दिखाया, ऐसा नहीं कि सिर्फ Estimated Earnings जो है वो ज्यादा दिखाता है और फाइनल सेटलमेंट कम होता है। मैंने ये भी दिखाया आपको Estimated Earnings में कम शो हो रहा है मगर फाइनल सेटलमेंट पे ज्यादा है, Payout पे ज्यादा शो हो रहा है। आशा करता हूं आज के इस वीडियो से आप लोगों को ये डाउट तो क्लियर हो गया है कि Estimated Earnings जो फेसबुक के द्वारा शो किया जाता है इनसाइट अर्निंग के अंदर, वो फेसबुक का फाइनल Payout नहीं होता है, Payout पे सेटलमेंट होता है और वो सब डिपेंड करते हैं बहुत सारे सेवरल फैक्टर के ऊपर, जैसे कि नंबर ऑफ impression, CPM, आपका कंटेंट किसी दूसरे का कंटेंट आप डाले हो क्या, उसमें कोई क्लेम आया है क्या, या फिर फेसबुक ने रेवेन्यू शेयर कर दिया है क्या दूसरे ओनर के साथ। ये बहुत सारे चीज इन्वॉल्व होते हैं। इसीलिए Estimated Earnings और फाइनल सेटलमेंट या Payout जो है वो कभी भी सेम नहीं हो सकता है। हो सकता है आपको ज्यादा मिले, हो सकता है आपको कम मिले। तो आशा करता हूं आज के इस वीडियो से सारे क्रिएटर लोगों का ड-, जो डाउट था वो मैंने क्लियर कर दिया। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पे नए नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना ताकि आने वाले टाइम पे ऐसी वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आज के इस वीडियो पे इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम करो दोस्तों। बाय।